स्वारी तो नहीं कहूंगी पूरा ग्रेन रहे है कैसे आप सब होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छे हूं तो आज है मेरा ऑफ क्योंकि आज है गांधी जयनती तो मैंने अपनी छुटि को बहुत ही अच्छे से यूचिलाइज किया है क्योंकि मैंने पूरा क्लीनअ पूरा चीज़े मैंने क्लीन किया है और यह जो बैट देगेंगे ना इसमें भी बहुत अब्च आप फंगस टैप क पूरा देख सकते हैं एकदम चमकने लगा है मतलब इसका कलर ऐसा है तो अजीब से कलर अगर ऐसा करो तो कुछ और निकलता ऐसा करें मतलब अभी तो कैमरे में नहीं हो रहा कैप्चर लेकिन है ऐसा और अभी ना मेरा जैस्ट मुझे पार्सल रिसीव हुआ है और पार्सल में अभी रिवील नहीं करूंगी मैं पहले सही बता देती हूं क्योंकि मैंने बहुत सारी जगे से अभी सौपिंग किया है बिग बिलियंडे चल रहा है बहुत अच्छे ओफर्स चल रहे हैं तो उसकी वज़े से थोड़ा मैं सौपिंग करने में ग्रीडी भी हूं मतलब ऐसा अब मुझे बताना आप लोग तो अभी ऐसा है कि बहुत टाइम लग रहा है मैंने बहुत टाइम मतलब मैंने कब 27 को स्टार्ट ही ना तभी मैंने ओंडर कर दिये थी बट अभी बहुत टाइम लग रहा है एमाज़ों में तो फिर भी बहुत फास्ट डिलेवरी हो रही है क अब मैं रिवील करूंगी कि मैंने क्या-क्या सॉपिंग किया है कुछ होम डेकोरेशन डेकोरेशन के लिए भी मैंने किया है क्योंकि वह जो बैड़ वाला का उणना वहां पे मुझे लगाना है मतलब उससे खाली-खाली यसा लग रहा है तो वहां पे ऐसे मैं थोड़ी थ साथ डाल दूंगे उसको अटेच करके क्योंकि अभी ऐसा होता है मेरे साथ एक ही प्रॉब्लम में क्योंकि मेरे पार्सल रिसीव हो गया फिर मेरे से रहा नहीं जाता मुझे लगता है यार देखूं कैसे है तो मैं अभी न उसका वीडियो सूट कर लेती हूं फिर इसके ब है तो गाइस यहांपे मैं आगा हूं यहां और रही हुए ठोडा सा किहां चुटी का दिन था तो मैं सोचे कि थोड़ा साथ कर लेती ऑप पूरा दिन से help इसाग ए आप लोगों को मल्टी का गार्डन दिखाती हूं बहुत कुप सोरा तब ही मेंटेन है हाँ गाईज मेरी मैं अभी जस्ट आई हुमार्फिक से तो मुझे मैंने न पर और और मुझे आई रिवा करते ही तो उनका कॉमेंटज किया था वह अपको बहुत बड़ा फैन हूं और मैं आपकी सारी वीडियो तेखता हूं तो उसके लिए तो आपको थैंक्यू सो मज़ कि आप मेरे आप मुझे सपोर्ट करते हैं सपोर्ट करने का मतलब आपको कहना था जो भी कहना था आप मुझे डीम कर सकते थे मेरे Instagram पर आप पुब्लिक ली ऐसे मुझे comment करते हैं तो वो मुझे अच्छा नहीं लगा चींद इसका मैंने वीडियो कि तुर आपको reply दिया है कि रीबा की ल नहीं यह जैसे घर में बाते हैं वह इससी एसा ही करते हैं तो उससे कोई अग्दम जीजें होगाकिश घ्राइंतर लिखिद कर दिया लेकिन मेरे लिए या किसी ब्लॉगर के लिए य होब तो 1 के या कोई वीडियो कीडिया उसके लिए ना चोटी बात नहीं होती है ऑप कॉमेंट करके चले गया आप मजाग करके चले गया लेकिन सायद वह मजाग य ऐद उसका कॉम्मेट करका इसको हर्ट कर सकता है Matthew तो बस मुझे मेरा इंटेंशन बिल्कुल भी नहीं था कि आपको हर्ट करना लेकिन मुझे एक जबाब देना था कि ऐसा नहीं है जो कुछ कोई भी कुछ भी कर रहा है वो बहुत अच्छा कर रहा है और उस चीछ का आपको मजा उडाने का कोई भी राइट से नहीं बनता है अपने लास्ट में यह भी कहा था कि आप अपने एक फैन को आपने मतलब आप मेरा वीडियो नहीं देखेंगे आप लॉज कर दी तो ठीक है यार आप मत देखिए मुझे ना ऐसे लोगों की जरूरत भी नहीं है मैं सीरियस्ली बताऊं कि जो मुझे कॉमेंट में आके आप मेरा वीडियो देखें तो आपकी मर्जी है आपको जो भी करना है आप करिए लेकिन ऐसे कॉमेंट ना करें क्योंकि इस कॉमेंट का मैं बिल्कुल भी बढ़ावा नहीं देती हूं और मुझे बिल्कुल भी हसी भी नहीं आती है आप अपना मजाग अपने तक रखिए मेरे कॉमेंट में अगर आप कोई भी कॉमेंट करते हैं तो अच्छा कॉमेंट करें जिससे मुझे अच्छा लगे और मैं एक बहुत ही प्यारा सा रिप्लाई दे पाऊं ऐसे कॉमेंट ना करिए जिसमें मैं कोई भी रिप्लाई ना दे पाऊं तो बस यही था और मैं आप कर दो कि अगर पूलेगा लांगे लोगों को समझ में आ जाता कि याप उदर से हो उसमें कौन सी बड़ी बात है हमारी मदर्टंग है और हमें इसमें प्राउड होना चाहिए इसमें मजाक उडाने वाली जैसे कोई भी बात नहीं कि रीवा की लड़के ऐसा बोलती है उसे क्या करक्ष करता है यूपी वाले यूपी हिंदी में बोलेंगे न तो समझ में आ जाएगा कि हाँ ये यूपी का है विहार का है तो वस एसी मदर अपनी मदर टंग है हम कुछ भी बोलें लेकिन समझ में आजाता है मैं इन दौर में रहती हूं और मैं बहुत जगह मुझे ऐसा होता है कि मैं जनरली अगर किसी से मिलती हूं तो वह यही बोलते हैं क्योंकि यूपी और रिवा और इधर की सब लैंग्विज प्राउड होना चाहिए इस चीज का और मैं प्राउड हूं मुझे बिल्कल भी सरम नहीं आती है